Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज इस वीडियो में हम freidrich von wieser के economic ideas को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक थिंकर रहे हैं ये SUBJECTIVISM and marginalism के। इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स और थोड़ा सा introduction देखेंगे, फिर उसके बाद में हम इनका natural value का कंसेप्ट देखेंगे, किस तरीके से इन्होंने वैल्यू को इम्प्यूट यानी law of imputation of value दिया था, इन्होंने वैल्यू को कैसे इम्प्यूट किया जाता है, किस तरीके से इनका रेंट और wages का कंसेप्ट, रेंट में इन्होंने किस कैसे रिकार्डियन थ्योरी को बहुत ज़्यादा ये उससे इन्फ्लुएंस थे, इंटरेस्ट से रिलेटेड क्या इनकी बातें थी, उसके अलावा इनका जो डॉक्ट्राइन ऑफ कॉस्ट, जो आपका monopoly goods और कॉस्ट गुड्स होते हैं उनमें क्या डिफरेंस होता है। साथ में इन्होंने, क्योंकि ये पॉलिटिकल भी काफ़ी आप कह सकते हैं इंटरेस्टेड थे पॉलिटिकल चीज़ों में, तो इन्होंने अपनी Social economy या थ्योरी ऑफ सोशल इकोनॉमिक्स में कौन सी ऐसी बातें बताई हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रही है पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली, इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। एंड में इनका history of economic thought में प्लेस भी देखेंगे। सो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। Without wasting much time let us start with the video of Friedrich von Wieser.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे ये ऑस्ट्रियन स्कूल के बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंकर रहे हैं। ये कार्ल मेंगर के सन इन लॉ थे, तो आपको पता ही है कार्ल मेंगर का काफ़ी ज़्यादा इन पर इन्फ्लुएंस रहा था। इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स है जैसे origin and principles of law of economic value, natural value जो इनकी बुक है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी गई है, और इसके अलावा इन्होंने थ्योरी ऑफ सोशल इकोनॉमिक्स 1914 में लिखी थी। देखिए, इनके एक एक आइडियाज़ को हम लोग जल्दी जल्दी कवर करेंगे तो उससे आपको बहुत ही सिंपल, इनके economic ideas में बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं है, बहुत कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं है, कुछ ग्राफ्स या बहुत ज़्यादा मैथ्स का यूज़ नहीं किया इन्होंने। सो, सबसे पहले जो इन्होंने मेथड ऑफ study यूज़ किया, साइंटिफिक मेथड या मेथड ऑफ अब्स्ट्रैक्शन जिसे कहते हैं। और साथ ही साथ जैसे हमने मेंगर की वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे अभी आई बटन पर जो लिंक आ रहा है उससे जाकर के देख सकते हैं। मेंगर की ही हमने स्टार्टिंग में ही मेथड में डिस्कशन किया था कि मेंगर का जो है वो स्मॉलर के साथ काफ़ी समय तक एक मेथड्स को लेकर बैटल ऑफ मेथड करके चला था, जिसमें ये लोग एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ करते थे मेथड्स को लेके। लेकिन वाइजर जो है इन सब चीज़ों में नहीं पड़े, इन्होंने ये साइंटिफिक मेथड को ही सबसे फिट मेथड माना। इसके बाद हम लोग इनके natural value के कंसेप्ट, देखो यार आपको पता है अभी तक तो आपको ये चीज़ पता चल गई होगी कि हम लोग SUBJECTIVISM and marginalism के ही थिंकर्स को पढ़ रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है अगर वाइजर सब्जेक्टिविज्म के थिंकर हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि इन्होंने सब्जेक्टिव अप्रोच अपनाई होगी और इन्होंने मार्जिनल यूटिलिटी को ही सबसे इंपॉर्टेंट माना होगा in determination of value. Value के लिए हमने पहले ही बताया था क्लासिकल थिंकर्स जो थे, क्लासिकल यानी जैसे आपके एडम स्मिथ, आपके रिकार्डो, ये सब जो थे ये लेबर कॉस्ट थ्योरी में बिलीव करते थे, यानी लेबर की वजह से सारा वैल्यू आता है। कार्ल मार्क्स भी, कार्ल मार्क्स भी जो है वो सरप्लस लेबर थ्योरी एक देते हैं, सरप्लस वैल्यू या लेबर थ्योरी ऑफ वैल्यू। ये सारे जो थिंकर्स थे ये क्या करते थे, लेबर को बहुत इंपॉर्टेंट मानते थे। लेकिन जितने भी आपके सब्जेक्टिविस्ट है या मार्जिनलिस्ट थिंकर्स है वो मार्जिनल यूटिलिटी यानी किसी चीज़ की क्या उपयोगिता है, कितना वो किसी एक इंडिविजुअल के लिए ज़रूरी है वही चीज़, या कितना उसे सेटिस्फाई करती है वही चीज़ आपकी वैल्यू को डिटरमाइन करेगी। सेम चीज़ वाइजर ने भी यहाँ से लेके यहाँ तक में आपको यही चीज़ मिलेगा कि वाइजर ने ये, अ, आपका यही बताया है कि जो, अ, मार्जिनल यूटिलिटी होता है उसके अकॉर्डिंग ही किसी चीज़ की वैल्यू को डिटरमाइन किया जा सकता है। According to him value came from the utility, it was derived from the want satisfying power of goods. साथ ही साथ इन्होंने जो है, इन्होंने दोनों चीज़ों का मतलब जो सब्जेक्टिव यूज़ है वैल्यू का और साथ साथ में आपका एक्सचेंज वैल्यू जो होता है, sorry use value and exchange value, दोनों को ही इन्होंने डेवलप किया कंसेप्ट, यानी दोनों पर ही अपने व्यूज़ दिए। आपको पता है अगर आपने एडम स्मिथ की वैल्यू, अ, वैल्यू वाली वीडियो देखी होगी या रिकार्डो की देखी होगी तो मैंने बताया था एक यूज़ वैल्यू होती है, एक आपकी एक्सचेंज वैल्यू। जैसे पानी है, पानी का यूज़ वैल्यू बहुत होगा, यानी वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे यार पानी नहीं पिएगे पियोगे अगर तो तुम मर ही जाओगे, बिल्कुल तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा, बिल्कुल लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है पानी, लेकिन उसकी एक्सचेंज वैल्यू बहुत ही कम है। पानी फ्री में सब जगह अवेलेबल है, कोई स्कार्सिटी नहीं है उसकी, तो उसकी एक्सचेंज वैल्यू बहुत कम। हीरा या सोना या, अ, कोई भी ज्वेलरी, कोई भी आर्टिफिशियल आइटम, कुछ भी ऐसा, उसकी यूज़ वैल्यू कुछ नहीं है भाई। आप ज़्यादा से ज़्यादा आप हीरो के गहने नहीं पहनोगे, आपके पास पैसे नहीं है तो, या आप हीरो की अंगूठी नहीं पहनोगे, लेकिन उसकी एक्सचेंज वैल्यू बहुत ज़्यादा है। उसकी, अ, उसकी जो आप कह सकते हैं प्राइस जो है या जो कीमत लगाई जाएगी वो उसकी एक्सचेंज वैल्यू की वजह से होगी, जो कि बहुत हाई है। तो हर एक चीज़ की दो वैल्यूज़ होती है, एक यूज़ वैल्यू और एक एक्सचेंज वैल्यू। इसको वाइजर ने भी माना था और इसी को डेवलप भी किया था। अब देखो law of imputation of value क्या होता है। सेम चीज़ हमने जब मेंगर को डिस्कस किया था तब वहाँ पर भी हमने बताया था कि ही, अ, मेंगर जैसे, अ, डिग्रीज ऑफ आपके गुड्स बताते हैं कि फर्स्ट डिग्री गुड होगा, सेकेंड डिग्री गुड होगा, यानी, अ, जो सबसे बेसिक चीज़ होगी वो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होगी। मान के चलते हम लोग, अ, वीट है तो सबसे पहले वीट प्रोड्यूस हुआ, वीट से आपका फ्लोर प्रोड्यूस हुआ, फ्लोर प्रोड्यूस हुआ, उससे आपका, अ, जो ब्रेड बना, फिर ब्रेड एंड में जाकर आपका कंज्यूम हुआ। तो ये first order good, second order good या इस तरीके से ये मेंगर ने क्लासिफाई किया था। यानी हर एक जो फाइनल प्रोडक्ट होगा उसकी जो वैल्यू होगी उसके अलग-अलग फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से इम्प्यूट होकर के आएगी। इम्प्यूट होकर के आएगी मतलब वीट का कुछ एक कॉस्ट होगा या आप कह सकते हैं वैल्यू होगी, फ्लोर की कुछ एक वैल्यू होगी और ब्रेड की कुछ एक वैल्यू होगी। साथ में आपको जो एंड में सारा जब आप ब्रेड खरीदोगे ना तो आपको हर एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, ये सब एक तरीके के फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ही है। इससे पहले जो है, इससे पहले आपका लैंड लगा होगा और लेबर लगा होगा, ये सब चीज़ें लगी होगी। हर एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से ही वैल्यू क्या है, धीरे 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 इम्प्यूट होके बढ़ के बढ़ के फाइनल जो आपकी ब्रेड की वैल्यू होगी वो किस चीज़ से डिसाइड होगी, जो आपके पुराने जो गुड्स हैं या जो आपके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है। सेम चीज़ इन्होंने यहाँ पे भी इस कंसेप्ट में भी बताया था कि जो Imputation है वैल्यू का वो अलग-अलग जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उससे आएगी और अलग-अलग कंडीशंस भी हो सकती है, डिमांड, सप्लाई, क्वालिटी, इन सब चीज़ों पे भी डिपेंड करता है। कोई अच्छी क्वालिटी की ब्रेड है, कोई ख़राब क्वालिटी की ब्रेड है, इन सब चीज़ों पे भी ये डिपेंड करता है। इन्होंने क्या बोला है कि आपका जो प्रोडक्शन गुड्स है उसमें मार्जिनल लॉ लगेगा। मार्जिनल लॉ लगेगा क्या, क्या मतलब है कि जैसे जैसे आप एक एक स्टेप आगे बढ़ते रहोगे वैसे वैसे क्या होगा कि आपका जो वैल्यू है जो ऐड हो रही है वो कम होती चली जाएगी। कैसे? अब जैसे जो वीट को उगाने के लिए जो वैल्यू है या जो पैसा लगेगा वो बहुत ज़्यादा होगा। वीट से फ्लोर बनाने में यानी आटा बनाने में उतना ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा, आटे से ब्रेड बनाने में थोड़ा और कम पैसा लगेगा। तो धीरे धीरे हर एक स्टेज पे क्या है, फाइनल गुड तक जब तक हम लोग पहुंच रहे हैं तब तक एक मार्जिनल लॉ चल रहा है। यानी पहली चीज़, पहली स्टेज में बहुत पैसा लगा, दूसरी स्टेज में थोड़ा कम पैसा लगा, तीसरी स्टेज में थोड़ा और कम पैसा लगा, चौथी स्टेज में थोड़ा और कम पैसा लगा। इस तरीके से इन्होंने इस चीज़ को एक्सप्लेन करी है। और इनका ये जो ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूशन का ही एक आप कह सकते हो कंसेप्ट था, क्योंकि इसमें प्रोडक्शन की तो ज़्यादा बात हुई नहीं थी। इसमें कैसे वैल्यू को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है अलग-अलग स्टेजेस में। एक स्टेज में पहले वीट बन रहा है, फिर दूसरा से वैल्यू आ रही है, फिर तीसरे से। अभी आगे भी हम लोग देखेंगे इन्होंने कुछ प्रोडक्शन गुड्स जो अभी कॉस्ट गुड और monopoly goods की जो हम लोग बात करेंगे कि कुछ होते हैं कॉस्ट गुड्स, कुछ होते हैं monopoly goods, उनको भी अभी हम लोग देखेंगे तो आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। देखो रेंट और wages को सबसे पहले, इनकी रेंट की थ्योरी में कुछ नहीं है यार, आप थोड़ा बहुत बना करके लिख सकते हो कि इनके रेंट के व्यूज़ जो है वो रिकार्डो से काफ़ी सिमिलर थे, बट मेन चीज़ है कि इन्होंने रेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया ही नहीं है, ज़्यादा उससे रिलेटेड कोई अपना कंसेप्ट या कोई बहुत इंपॉर्टेंट कोई थ्योरी ऐसा कुछ दिया नहीं है। देखिए फर्स्ट लाइन में ही आपको मिल जाएगा Wieser's presentation of theory of rent was not praiseworthy. इन्होंने रिकार्डो की ही जो आपकी थ्योरी है उसी को थोड़ा बहुत आगे एक्सप्लेन करा, उसी को universal law of differential imputation. देखिए रिकार्डो की अगर रेंट थ्योरी आपने नहीं देखी है तो आई बटन में अभी लिंक आ रही होगी, आप उसको वहाँ से देख सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा डिफरेंशियल रेंट और ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी। Wages के लिए इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने जो लेबर थ्योरी ऑफ वैल्यू या जो सबसिस्टेंस थ्योरी ऑफ wages है, सबसिस्टेंस थ्योरी किसने दी थी, एडम स्मिथ के टाइम पर या क्लासिकल्स ने दी थी। क्लासिकल इकोनॉमिस्ट का क्रिटिसिज्म करना ये मार्जिनलिस्ट थिंकरों की एक आप कह सकते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रहा है उनकी हर एक इकोनॉमिक थिंकिंग में या आइडियाज़ में। ज़्यादातर जो आपके मार्जिनलिस्ट रहे हैं उन्होंने क्लासिकल्स को क्रिटिसाइज ही करा है। इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने लेबर को उसी तरीके से माना है जैसे एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होता है। जैसे आपका लैंड एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, वैसे ही लेबर भी एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। तो लेबर की वजह से वैल्यू आती है, ऐसा इन्होंने मानने से इनकार कर दिया। लैंड है, capital है, लैंड लेबर capital ये होते हैं ना फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, तो सबको इन्होंने सेम तरीके से ही माना है वाइजर ने। नेक्स्ट आप देखेंगे इंटरेस्ट। यार इनका ये जो कंसेप्ट है ना, ये बहुत ही अजीब कंसेप्ट है। आप अगर इसको सही से पहली बात में तो आपको लगेगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे दैट कि यार पेरिशेबल गुड्स कैसे capital हो सकते हैं, मगर इनकी नज़र में पेरिशेबल गुड्स ही capital थे। आपको पता है पेरिशेबल गुड्स, गुड्स क्या होते हैं, जो लॉन्ग रन में काम नहीं आते, जो थोड़े कम समय के लिए, मतलब, जो जल्दी जल्दी ख़राब होने वाली ये चीज़ें होती है, आपने सुना होगा, उसको इन्होंने capital माना है। अब आप सोचोगे अरे यार capital, capital तो मशीनें होती हैं और ऐसी चीज़ें जो लॉन्ग रन में काम आई है, वो ज़्यादातर लोग तो यही मानते हैं ज़्यादा इकोनॉमिक्स में। आज के इकोनॉमिक्स में भी आप कैपिटल गुड्स किसे कहते हो, जो लॉन्ग रन में यूज़ हो, जो बाद में आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स दे। मगर वाइजर का क्या कहना था, capital क्या है, capital वो पेरिशेबल गुड्स है जो प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में इस्तेमाल होते हैं और इन्हीं capital से मिलकर के आपका जो ग्रॉस प्रोडक्ट है वो बनता है और इसकी वैल्यू capital से ज़्यादा होती है। बोलने का क्या सेंस है, जैसे अगर वीट कैपिटल गुड है तो उससे बनने वाला जो ब्रेड है उसकी वैल्यू वीट से ज़्यादा होगी, ये चीज़ इन्होंने बोली, और जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी वही उसका इंटरेस्ट हो जाएगा। समझ में आया? वीट अगर दस रुपए केजी है और एक केजी आपने ब्रेड बनाई है जिसकी कीमत बीस रुपए है, तो ये जो दस रुपए का डिफरेंस है ना, इसी को इन्होंने इंटरेस्ट बोल दिया। बहुत ही अजीब कंसेप्ट है, बट आपको ये चीज़ लिखनी होगी क्योंकि वाइजर का यही इकोनॉमिक आइडिया था और इन्होंने capital की सप्लाई को फिक्स माना था। Wieser maintained that the total return was large enough to replace the capital employed in production and to pay a net return to capital also. यानी जो capital, जो आपका टोटल रिटर्न आएगा किसी चीज़ को प्रोड्यूस करने के बाद, यानी जो मेन जो पैसा आएगा आपके पास, जो ब्रेड बेच के जो आएगा, उसमें capital का भी पैसा निकल जाएगा, साथ में इतना पैसा हो जाएगा कि आप capital के लिए एक रिटर्न भी दे सके। इसी रिटर्न को इन्होंने क्या बोला था, इंटरेस्ट बोला था, ठीक, जितना पैसा एक्स्ट्रा जो आ रहा है। और जो इंटरेस्ट है उसको इन्होंने जस्टिफाई किया था, क्यों? क्योंकि capital जो है वो प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में यूज होता है। इनके लिए capital क्या है, पेरिशेबल गुड्स है। नेक्स्ट इनका जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है that is doctrine of cost. देखो इन्होंने दो तरीके के गुड्स की बात करी थी, एक है कॉस्ट गुड्स, एक है monopoly गुड। अब आपके जो कॉस्ट गुड्स है वो क्या है, वो एक तरीके से आप कह सकते हो बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं या ज़्यादातर जगह पर रहते हैं, जैसे coal, wood, unskilled labour, metal, ये सारी चीज़ें हर एक चीज़ में प्रोडक्शन में यूज़ भी होती है और बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो अवेलेबल भी रहती है। तो ये हो जाएंगे कॉस्ट गुड्स। फिर होते हैं monopoly goods, जो पर्टिकुलर किसी इंडस्ट्री, जैसे आपको शू इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करनी है तो उसमें भी कोल, वुड, लेबर ये सब तो लगेगा, मेटल तो लगेगा, लेकिन आपको लेदर लगेगा। मेन तो शू बनाने का आइटम क्या है, लेदर है। लेदर की आपको ज़रूरत पड़ेगी अलग से, तो लेदर क्या है, एक तरीके का monopoly गुड हो गया। आपको आ, क्या कहते हैं, कोई फर्नीचर इंडस्ट्री बनानी है तो आपको उसमें चलो कोल, वुड ये सब चीज़ें तो है ही, साथ में आपको कुछ उसके लिए टेक्सटाइल लगेगा या कुछ कपड़ा लगेगा, ये सब आपको अगर सोफे बनाने हैं या ऐसा कुछ बनाना है, कॉटन लगेगा, तो वो क्या हो गया आपका एक monopoly गुड हो गया, जो किसी पर्टिकुलर चीज़ को बनाने के लिए या किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री में लगे। कॉस्ट गुड जो हर एक इंडस्ट्री में ऑलमोस्ट यूज ही होता हो, कोल, वुड, लेबर, ये सब तो कॉस्ट गुड हो गया। लेकिन monopoly goods क्या है, जो किसी पर्टिकुलर और इंडस्ट्री में या पर्टिकुलर चीज़ में बनाने के लिए यूज़ हो। जो जो कॉस्ट गुड्स होते हैं वो देखो कॉमन होते हैं, कॉस्मोपॉलिटन यानी सब जगह अवेलेबल होते हैं, इंडिस्पेंसेबल पावर ऑफ प्रोडक्शन होती है उसमें। लेकिन ये जो है monopoly goods, ये स्पेसिफिक एलिमेंट्स होते हैं कुछ इंडिविजुअल इंडस्ट्रीज़ के। तो इन्होंने क्या कहा कि हमें एक कॉस्ट गुड्स की मदद से ही हम ज़्यादा से ज़्यादा दूसरी चीज़ें बना सकते हैं, तो हमें कॉस्ट गुड्स को बहुत ही अच्छे से उनका इस्तेमाल करना चाहिए। और साथ ही में इन्होंने कॉस्ट गुड को ही प्रोडक्शन गुड भी माना, यानी कॉस्ट गुड के बिना तो आप किसी चीज़ को प्रोड्यूस कर ही नहीं सकते। ये बहुत ही कहते हैं ना बेसिक गुड्स हैं, ये बेसिक रिक्वायरमेंट है किसी भी इंडस्ट्री को सेटअप करने से पहले। तो इसकी वजह से इन्होंने ये भी बोला है कि that the cost principle of valuation should be applied only to these goods. यानी कि इन्होंने देखो कॉस्ट प्रिंसिपल क्या है, सेम चीज़ आप ध्यान रखो हर एक चीज़ में ये कहीं ना कहीं क्लासिकल्स की बैंड बजाते रहते हैं, क्लासिकल्स को ज़रूर क्रिटिसाइज करेंगे। क्लासिकल ने क्या दिया था, आपने रिकार्डो की थ्योरी पढ़ी होगी, कॉस्ट थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन या cost labour cost theory of production जिसे कहते हैं, cost of production theory of value, इस कई सारे नाम हैं उसके। ये उसमें क्या है कि जितना जितना कॉस्ट लगता है किसी चीज़ को बनने में उतना ही उसकी वैल्यू होती जाती है। तो इन्होंने क्या बताया है, इन्होंने ये कॉस्ट गुड्स की ही वैल्यू को मेन माना है। यानी इन्होंने बोला है कि अगर तुम्हें किसी चीज़ की वैल्यू निकालनी है तो जो स्पेसिफिक आइटम यूज़ हो रहे हैं उसमें उसको नहीं इंपॉर्टेंट मानो, बल्कि जो कॉस्ट गुड्स है, जो रेडिली अवेलेबल है, जो सब जगह अवेलेबल है, उसकी वैल्यू को आप कंसीडर करो और उसको ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मानो।
तो इससे क्या होगा कि cost goods are distributed in such a way as to yield maximum utility. Cost goods को हम लोग इस तरीके से यूटिलाइज करेंगे या इस तरीके से उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सरकार के लिए इन्होंने बोला कि ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलिटी या ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कामों में लगे, बढ़िया चीज़ों में लगे, ज़्यादा सेटिस्फैक्शन हो। तो इससे इन्होंने क्या एक तरीके का रिसोर्स एलोकेशन के लिए भी बात करी थी। अब देखो सेम चीज़ है इनका Social economy में भी इन्होंने पॉलिटिक्स को या आप कह सकते हैं सोसाइटी को इकोनॉमिक्स के साथ जोड़ा। इन्होंने बताया, जैसे कार्ल मार्क्स नहीं बताते कि एक क्लास है डोमिनेंट, एक है तुम्हारी सप्रेसिव क्लास या डोमिनेटिंग क्लास है, डोमिनेटेड क्लास है। उसी तरीके से इन्होंने बताया कि ये जो एक क्लास का दूसरे क्लास के ऊपर जो डोमिनेशन है ये किस वजह से होता है, ये इकोनॉमिक्स की वजह से, या आप कह सकते हैं कि ये सोसाइटी में जो कन्फ्लिक्ट्स है उनका मेन रीज़न जो है वो इकोनॉमिक्स ही है। इन्होंने तीन तरीके के गुड्स के बारे में भी बताया। एक ऐसा गुड जो कि हर कोई इस्तेमाल करता है, कुछ ऐसे गुड्स जो कि लग्जरी गुड्स होते हैं, कुछ ऐसे जो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं। अब देखो जो हर कोई इस्तेमाल करता है वो किसकी मार्जिनल यूटिलिटी पे डिपेंड करेगा, गरीबों की। जैसे साबुन, साबुन जो है उसका कॉस्ट जो है, क्योंकि साबुन हर कोई इस्तेमाल करता है तो कॉस्ट आप देखते होगे वो गरीबों के हिसाब से तय होती है ना कि यार गरीब जो है वो दस रुपए दे पाएगा, यार साबुन खरीदना है बेचना है हमें तो दस रुपए भर का एक साबुन बना दो, ठीक। लेकिन अब अगर कार की बात हुई है तो कार में जो है वो यूटिलिटी किसकी देखी जाएगी, अमीर कितना दे सकता है, अमीर पाँच लाख रुपए तक की कार खरीद सकता है, दस लाख रुपए तक की कार खरीद सकता है, तो उसके हिसाब से। अब गरीब के पास भाई पचास हज़ार ही रुपए, तो आप कार थोड़ी पचास हज़ार में बना दोगे। तो कुछ आइटम्स ऐसे होते हैं जो गरीबों की यूटिलिटी देख करके बनाया जाता है। मार्जिनल यूटिलिटी मतलब जो एक यूनिट कंज्यूम करने पे जो सेटिस्फैक्शन मिले, यानी वो एक साबुन खरीद रहा है तो उसे दस रुपए भर का ही सेटिस्फैक्शन मिलेगा। और जो गाड़ी वाला है यानी जो रिच या लग्जरी प्रोडक्ट वाला है उसकी यूटिलिटी से लग्जरी प्रोडक्ट्स बनते हैं, और इंटरमीडिएट गुड्स आपका मिडिल क्लास की यूटिलिटी के अकॉर्डिंग बनता है। इसके बाद इन्होंने अर्बनाइजेशन को लेकर के उसके कुछ हार्मफुल इफ़ेक्ट्स और कैसे सोशल सोसाइटी जो है वो डीजनरेट हो रही है, ट्रेड यूनियंस का क्या रोल, ट्रेड यूनियंस को बहुत एक्टिव पार्टिसिपेशन करना चाहिए, उन्हें wages को आप कह सकते हैं डिटरमाइन करने में या बार्गेनिंग आर्गेनिंग में बहुत अपना रोल करना चाहिए। सेंट्रलाइज सिस्टम चाहते थे अपने देश में या पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में कि सब चीज़ें सेंट्रलाइज जो गवर्नमेंट के अंडर में हो और सारी चीज़ों का एक प्रॉपर इकोनॉमिक्स जो है उसको पॉलिटिक्स के साथ ही जोड़ करके एक Social economy बना करके चलना चाहिए। प्रॉपर इनका टैक्सेशन से रिलेटेड इन्होंने प्रोग्रेसिव टैक्सेशन को तो चलो रिजेक्ट कर दिया था, मगर इन्होंने इकोनॉमिक नेशनलिज्म, प्रोटेक्शन, इन सब चीज़ों को बहुत ही इंपॉर्टेंट माना था। देखो हर एक चीज़ इनकी ज़्यादातर जो है वो ऑपोजिट हो गए क्लासिकल्स के। मैं ये बार बार कह रहा हूँ ताकि आपको आसानी लगे। क्यों? क्योंकि क्लासिकल्स जो थे वो लेजे फेयर में विश्वास रखते थे, फ्री ट्रेड में विश्वास रखते थे, और ये जो बंदा है ये किस में विश्वास रखता है? आपका प्रोटेक्शन में विश्वास रखता है, यानी फ्री ट्रेड को ये डिस्कार्ड कर देता है। नेक्स्ट हम लोग लास्ट में इनका देखेंगे history of economic thought में इंपॉर्टेंस बहुत है इनका, लेकिन इनका जो इंपॉर्टेंस है वो कई बार मेंगर और बोहम बावर्क और इन सब की वजह से थोड़ा कम दिखता है, मगर इनके कुछ जो वैल्यू थ्योरी है या Imputation की जो थ्योरी है वो ऑस्ट्रियन इकोनॉमिक्स को डेवलप करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही है। इन्होंने बहुत ही, आप कह सकते हैं ऑस्ट्रियन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स को बहुत आगे तक लेकर के गए हैं ये, और बहुत सारे इनके जो आइडियाज़ है जैसे marginal utility, theory of imputation, value theory, ये सारे इनके बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स रहे। So this was all about wiser. अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी doubts है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरा telegram channel ज्वाइन कर लीजिए जहां पर आपको कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के नोट्स, पीडीएफ, ये सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाएगी। Thank you for watching.